नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी स्वादिष्ट चटनी, एक ऐसी हेल्दी चटनी को बनाना बताएंगे जो आपके शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। और ये चटनी को जैसे आप खाएंगे खाना खाने के साथ, तो ये आपके रोगों को भी चाट जाएगी। दोस्तों, इस चटनी को खाने से आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में आना शुरू हो जाएगा, आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल में बनी रहेगी। और यदि आपको दोस्तों डाइजेशन की प्रॉब्लम है, आपको गैस रहती है, कब्ज की समस्या है, एसिडिटी की समस्या है, तो ये सब भी दूर होंगी, क्योंकि इस चटनी का सेवन करने से आपका पाचन मजबूत होगा। ये आपके लीवर को मजबूत करेगी, लीवर को हेल्दी बनाकर रखेगी, फैटी लिवर की समस्या को दूर करेगी, बदहज़मी की समस्या का इलाज है। दोस्तों, आपके शरीर में खून की कमी यानी एनीमिया की समस्या को भी दूर करेगी, ब्लड प्रेशर को नॉर्मल बना के रखेगी, कोलेस्ट्रॉल को सही करेगी, यानी आपको दिल की बीमारियों से भी बचा कर रखेगी। ऐसी है ये स्वादिष्ट और हेल्दी चटनी। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज की इस जबरदस्त वीडियो को। दोस्तों, इस चटनी को बनाने के लिए जो आपको सामग्री चाहिए वह पांच चीजें चाहिए इस चटनी को बनाने के लिए। जो सबसे पहली चीज इस चटनी को बनाने के लिए चाहिए दोस्तों, वह चाहिए आपको कड़ी पत्ते। दोस्तों, कड़ी पत्ते को मीठी नीम के नाम से भी जाना जाता है और कड़ी पत्ते का जो मेन प्रयोग होता है वो किसी भी चीज को स्वादिष्ट बनाने के लिए होता है, उस चीज में फ्लेवर लाने के लिए। दोस्तों, कड़ी पत्ते में calcium, phosphorus, iron, vitamin C और विटामिन ए जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। और वैसे अब तो सभी जगह पर इसका प्रयोग होने लग गया है, लेकिन कुछ समय पहले तक इसका जो सबसे अधिक प्रयोग होता था वो साउथ वगैरह में ही होता था। दोस्तों, कड़ी पत्ता आपकी सिर्फ ना स्वाद को बढ़ाएगी बल्कि आपके शरीर को भी स्वस्थ बनाने का काम करेगी। जिन लोगों को मोटापे की समस्या है वो भी कड़ी पत्ते का प्रयोग कर सकते हैं। खून की कमी को दूर करती है, एनीमिया की समस्या का इलाज है। आपकी डायबिटीज को कंट्रोल करने में भी कड़ी पत्ता बहुत अधिक फायदेमंद है। ये आपके लीवर को सही करता है, फैटी लीवर की समस्या का इलाज करता है, आपके दिल का ख्याल रखता है कड़ी पत्ता, क्योंकि ये ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में रखता है। और यदि हमारे दिल को सही तरीके से काम करना है तो ब्लड प्रेशर का और कोलेस्ट्रॉल का सही रहना बेहद अधिक जरूरी है। ये आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। तो इस तरह से ये हो गया कड़ी पत्ता, जो इसका पहला इंग्रेडिएंट है। और जो आपने अगला इंग्रेडिएंट इसके लिए लेना है इस चटनी को बनाने के लिए दोस्तों, वो है pudina. और दोस्तों, ये pudina ये भी आपके शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। आपकी पाचन से जुड़ी यदि कोई भी बीमारी है तो उसमें ये pudina बहुत कारगर तरीके से काम करता है। आपके पाचन से जुड़ी कोई भी ऐसी बीमारी नहीं होगी जो इस pudina के प्रयोग से सही ना हो। दोस्तों, pudina वात कफ दोष को शांत करता है आपकी भूख को बढ़ाता है, आपकी यूरिन को ज़्यादा लाता है, जिससे कि आपके जो जहरीले टॉक्सिन्स होते हैं वो यूरिन के द्वारा बाहर निकल जाते हैं। ये आपकी शारीरिक कमजोरी को दूर करता है। पैचिस, बुखार, पेट के रोग और आपके लीवर के विकारों को ठीक करने में भी इस पुदीने का बेहद कारगर रोल है। और जो इस चटनी को बनाने के लिए जो अगली सामग्री आपको चाहिए वह चाहिए दोस्तों हरा धनिया। वैसे तो हरा धनिया का प्रयोग आज के समय में हर घर में होना शुरू हो गया है। दोस्तों हरा धनिया शरीर को पोषण देने में खास भूमिका निभाता है। दरअसल हरे धनिया की पत्तियों में मैग्नीशियम, कैल्शियम, विटामिन ए और विटामिन सी व पोटासियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होते हैं। दोस्तों हरा धनिया खाने से हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत होता है, इससे हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है, यानी कि रोगों से लड़ने की शक्ति हमारे शरीर में बढ़ती है। और जिन भी लोगों को डायबिटीज़ की समस्या है उन लोगों को तो हरे धनिया का प्रयोग जरूर करना चाहिए, क्योंकि हरे धनिया उनकी डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में उनकी मदद करता है और इस डायबिटीज़ की बीमारी के कॉम्प्लिकेशन से बचा कर रखता है। और इसमें मैग्नीशियम और पोटासियम भी है, कैल्शियम भी है। कैल्शियम आपके हड्डियों के दर्द का इलाज करती है, जोड़ों के दर्द को दूर करती है, हड्डियों की कमजोरी को दूर करती है। और पोटासियम और मैग्नीशियम आपको दिल की बीमारियों से बचा कर रखते हैं, आपके खून को पतला करने का काम करते हैं। और दोस्तों इसमें जो अगली सामग्री आपने लेनी है वह लेनी है जीरा। दोस्तों जीरा एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो आपके शरीर को बीमारियों से बचाने का काम करते हैं। जीरा आपकी दिमाग को तेज करता है, पाचन को बढ़ाता है, चेहरे पे खूबसूरती लाता है, खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, खून की कमी का इलाज करता है। तो जीरा भी बहुत अधिक कारगर है। और जो इसमें अगली सामग्री है दोस्तों वह है नींबू। और नींबू का प्रयोग तो हम सब अपने घर में करते ही हैं। नींबू vitamin C, antioxidant, potassium, citric acid, hydrochloric acid का अच्छा स्रोत है। दोस्तों इससे हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत होता है और इम्यून सिस्टम यदि हमारा मजबूत होगा तो हम बहुत सारी बीमारियों से बचे रहेंगे। हल्की फुल्की सर्दी जुकाम जैसी बीमारियां तो हमारे आसपास भी नहीं आएंगी। और इसमें विटामिन सी होता है, जितना हम विटामिन सी का अधिक प्रयोग करते हैं उतना ही हम बीमारियों से दूर होते हैं। ये बात कही भी जाती है ना कि यदि हम मीठा मीठा खाते हैं तो बीमारियों के पास जाते हैं, यदि हम खट्टा खट्टा खाते हैं तो बीमारियों से दूर जाते हैं। तो ये नींबू भी हमें बीमारियों से दूर ले जाने का काम करता है, हमारे शरीर को मजबूत बनाने का काम करता है। तो चलिए ये सभी पांचों इंग्रेडिएंट इस चटनी को बनाने के लिए आपको चाहिए। अब बनाते हैं आज की इस चटनी को जो सभी रोगों को चाट जाएगी। दोस्तों इसके लिए आपको ये तीन पत्ते जो चाहिए, कड़ी लीव, pudina और हरा धनिया, इन सबको आपने बराबर मात्रा में लेना है।
जैसे आप तीनों की एक एक कटोरी ले लीजिए। अब इनको अच्छी तरह से धोकर साफ कर लीजिए और इनको किसी ग्राइंडर में डाल दीजिए, जैसे कि हमने डाल दिया। आपने भी ऐसे ही डालना है, इनको सबको ग्राइंडर में डालना है। अब उसमें डालना है आपने एक चम्मच जीरा और एक नींबू का रस इसमें डालना है और इसको ग्राइंड करके इसको स्मूथ सी चटनी बना लेनी है। दोस्तों ये चटनी का आपने प्रयोग करना है। जब भी आप खाना खाएं, सुबह का नाश्ता करें, दोपहर का लंच करें, रात का डिनर करें, तो आप अपने खाने के साथ में इस चटनी का प्रयोग करें और ये चटनी आपके शरीर के भयंकर से भयंकर रोगों को भी चाट जाएगी। जैसे आप इस चटनी को चाटेंगे, ये चटनी आपके रोगों को चाटेगी और आप शुगर, मोटापा, गैस, लीवर की कमजोरी हो, बदहज़मी हो, खून की कमी हो, कोलेस्ट्रॉल हो, ब्लड प्रेशर हो, इन बीमारियों से बचे रहेंगे। तो दोस्तों मुझे यकीन है कि आपको आज की इस वीडियो से बहुत अच्छी जानकारी मिली होगी। दोस्तों यदि आपको भी लगता है कि आपको अच्छी जानकारी मिली है तो आप इस जानकारी का प्रयोग कीजिए और इस वीडियो को भी लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।